हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे होंगे। SAIL की ओर से कोई ऑफिशियल घोषणा तो नहीं हुई है, लेकिन उम्मीद है कि रिज़ल्ट बहुत जल्द ही घोषित कर दी जाएगी। आशा करती हूँ कि आप में से बहुत लोग INTERVIEW की तैयारी भी शुरू कर दिए होंगे। INTERVIEW का कोई बेसिक सिलेबस तो नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में हम आपको कुछ टिप्स और टॉपिक्स प्रोवाइड कराएँगे जो आपको निश्चित रूप से INTERVIEW में सहायक होंगे। पिछले वर्षों यानी 2008, 2010 और 2018 में जो INTERVIEW फेस किए हैं, उनमें से कुछ फ्रेंड्स के साथ मेरी बात हुई है। उनके अनुसार जेओ की INTERVIEW में आपसे विस्तृत जानकारी की अपेक्षा नहीं की जाती है, बल्कि आपके कॉन्फिडेंस, आपके टीम वर्क की क्षमता और आपके कार्य क्षेत्र के बारे में जानकारी को आंका जाता है। इसलिए आप जहां काम करते हैं उस विभाग के बारे में जानकारी इकट्ठा करना शुरू कर दीजिए और विशेष रूप से आप जिस सेक्शन में काम कर रहे हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकट्ठा कीजिए। आप जिस जॉब में हैं वहाँ क्या-क्या समस्याएँ हैं और उन्हें कैसे दूर किया जा सकता है, आपके सेक्शन की क्षमता क्या है और उस टारगेट तक आप पहुँच पा रहे हैं या नहीं, इस बारे में जानकारी रखें। आपसे सेफ्टी से संबंधित भी कुछ सवाल किए जा सकते हैं। आपके सेक्शन में यदि कोई बड़ी दुर्घटना हुई हो तो उसके बारे में भी डिस्कशन की जा सकती है। आपका वर्क प्लेस कितना सेफ है और हाउसकीपिंग कैसी है, यह चर्चा का विषय हो सकता है। आपका INTERVIEW 10 से 15 मिनट तक लंबा चलता है, इसलिए कुछ आपसे व्यक्तिगत प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, जैसे आपने एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन से डिग्री नौकरी करते हुए हासिल किया है या नहीं, किया तो किन परिस्थितियों में किया और यदि नहीं किया तो क्यों नहीं किया, यह भी पूछा जा सकता है। आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि आप में क्या खासियत है कि आपको जेओ बनाया जाए, आपको जेओ बनाने से SAIL को क्या फ़ायदा होगा। ये कुछ जनरल प्रश्न हैं जो INTERVIEW में पूछे जाते हैं। आने वाले दिनों में हम कुछ और प्रश्नों में चर्चा करेंगे। आप में से बहुत से ऐसे भी फ्रेंड्स होंगे जो पहले भी जेओ का INTERVIEW फेस किए होंगे। वे अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें ताकि औरों को भी लाभ हो। Thank you and keep watching.